जो कि कनाडा में रहते थे, दो ढाई महीने से घर खाली था। गांव के एक घर में, डेरे में, दो घरों में चोरी हो जाती है, सामान बिखरा हुआ है। सिर्फ बुजुर्ग दादा दादी यहाँ पर रहा करते थे। सुबह तड़के सुबह पाँच बजे घर में दाखिल हुए और बुजुर्ग डर गए, चौंक गए कि ताले टूटे कैसे हुए हैं। जगह जगह दरवाजों के तालों को पेचकस से तोड़ा हुआ है, अलमारी को सरिये की रोड से उनके तालों को तोड़ा हुआ है और यहाँ पे सारा सामान बिखरा हुआ है। कहीं Iphone के डब्बे खुले हुए हैं तो कहीं पे आप देखेंगे बेड बॉक्सेस को खोला हुआ है। ऐसा कोई कोना नहीं है घर का जिसको ना छेड़छाड़ की गई हो, जिसको ना खंगाला गया हो। सीसीटीवी में तस्वीरें साफ तौर पे कैद हो जाती हैं। चोर घर में दाखिल होते हुए दिखता है। रात को डेढ़ बजे घर में वो दाखिल होता है और तीन बजे के करीब चोरी को अंजाम दे के घर से निकल जाता है। Maruti गाड़ी पर सवार होकर वो चोर आया था। Maruti गाड़ी पर सवार होकर वो चोर घर में दाखिल हुआ था और ऐसा कोई कमरा उसने नहीं छे- छोड़ा है जिसमें उसने छेड़छाड़ ना की हो। सभी कमरों की अलमारी खुली हुई हैं, ताले टूटे हुए हैं, सभी कमरों पर गया। दो घंटे तक वो घर के अंदर था। सोने की बालियां हो या सोने के कंगन हो, चुरा कर यहाँ से फरार हो जाता है। देखिए किस तरीके से चोर को हालांकि परिजनों के द्वारा पकड़ लिया जाता है। सीसीटीवी में गाड़ी का नंबर कैद हो गया, चोर की तस्वीरें कैद हो गई। गांव वालों ने आपस में तस्वीरों को साझा किया और परिजनों के द्वारा चोर को पकड़ लिया जाता है। मंजूरी गांव से चोर को पकड़ लिया जाता है। अपनी गाड़ी में था, भागने का प्रयास कर रहा था। बुटाना थाने में शिकायत दी जाती है, बुटाना Police को हैंड ओवर चोर को कर दिया जाता है, जहां से बरामद होती है सोने की बालियां और सोने का कंगन। अब ना जाने उस चोर ने उन दो घंटों में क्या-क्या चुराया, क्या-क्या छेड़खानी की। अकेला आता है या उसका कोई गिरोह है, और भी साथी हैं जो और जगह चोरियों को अंजाम दे रहे थे, क्योंकि गांव में, बैलसार गांव में पहले भी चोरियां हो चुकी हैं। पहले एक घर में चोरी करके आग लगा दी गई थी, ऐसा गांव के ग्रामीणों का आरोप है। दो बुजुर्ग रहते थे, अगर वो घर में होते तो आप सोचिए कि वो चोर शायद उनको भी नुकसान पहुंचा सकता था। बुजुर्ग दादी दादा भी यहाँ पर है। बुजुर्ग दादी जी से बात करिए। अकेले आंटी रहते हो यहाँ पे?
ਹਾਂ, ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਡਰ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਮਾਰ ਜਾਣ, ਅਸੀਂ ਤੇ ਡਰਦੇ ਹਾਂ ਪੁੱਤ।
हम्म।
ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ ਹੋਰ।
सुबह दादाजी आए थे?
ਹਾਂ, ਦਾਦਾ ਜੀ ਸਵੇਰੇ।
क्या देखा था उन्होंने?
ਉਹਨਾਂ ਆਣ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਗੇਟ ਵੇਖਿਆ ਖੁੱਲ੍ਹਾ, ਫਿਰ ਅੰਦਰ ਵੜੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਵੇਖਿਆ, ਇਹ ਵੇਖਿਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਵੇਖਿਆ, ਸਾਰਾ ਉਦਲਾ ਗੁਦਲੀ ਹੋਈ ਹੈ।
हाँ। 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 अभी बेटे बाहर रहते हैं आपके? पोते बाहर हैं?
ਹਾਂਜੀ, ਪੋਤੇ ਮੇਰੇ ਬਾਹਰ ਨੇ।
कहाँ रहते हैं?
ਕੈਨੇਡਾ।
कितने टाइम से घर बंद है?
ਘਰ ਇੱਕ ਤੇ ਪੰਜ, ਪੰਜ ਕੁ ਸਾਲ ਹੋ ਚੱਲੇ ਨੇ, ਪੰਜ ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਹੀ ਹੋਏ ਨੇ।
बंद ही है। हाँ।
ਉਹਨੂੰ ਤੇ ਅਜੇ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਤਿੰਨ ਹੋਏ ਨੇ।
तो कितना क्या क्या चोरी करके ले गए हैं?
ਆਹ ਇੱਕ ਵਾਲੀਆਂ ਵੀ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਕੜਾ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਵੰਗ ਲੈ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਕ ਛਾਪ ਲੈ ਗਏ ਨੇ।
अच्छा, और अभी तो ठीक से देखा नहीं है, और भी सामान हो सकता है।
ਹਾਂ, ਅਜੇ ਹਾਂ, ਅਜੇ ਠੀਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ।
तो बुजुर्ग हैं, ऐसे में तो डर लगेगा, रहते भी अकेले हैं।
ਡਰੇ ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਹੁਣ ਰਾਤ ਨੂੰ ਵੀ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੁਣੇ ਨਾ ਕੋਈ ਆਣ ਪਏ।
हम्म।
ਹੈਂ?
अंकल जी अकेले आए थे, अब कमजोर भी हैं, अगर चोर होता चोट पहुंचा सकता था।
ਆਹ ਕ- ਪਹੁੰਚਾ ਸਕਦਾ ਸੀ। ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਆਇਆ, ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਆਣ ਕੇ ਅੱਗੇ ਬੂਹੇ ਖੋਲ੍ਹਦਾ ਸੀ।
बिल्कुल बुजुर्ग डरे हुए हैं और मांग करें पुलिस गश्त बढ़ाई जानी चाहिए, सिक्योरिटी बढ़ाई जानी चाहिए पूरे शहर में कि ऐसे में खुलेआम चोरियां हो रही हैं, चोरों को डर रह नहीं गया प्रशासन का, क्योंकि सख्त कार्रवाई उनके खिलाफ नहीं हो रही है। तो ऐसे चोर, ऐसे जो शरारती लोग हैं समाज के, वो डरेंगे भी आखिर क्यों? एक बड़ा प्रश्न चिन्ह है हमारी सुरक्षा प्रबंधों पर। करनाल का एक गांव, गांव में एक डेरा, डेरे में दो घर थे जहां दो भाइयों के परिवार एक समय में रहा करते थे, अब बाहर चले गए हैं। NRI परिवारों के घर में चोरी हो जाती है। आप लोगों को मैं दिखाऊंगी कि चोर आया, उसकी तस्वीरें कैद हो गई, सीसीटीवी कैमरा लगे हुए थे। और हैरानी की बात यह है कि Maruti की गाड़ी में बैठ के चोर आया था। कल रात को तकरीबन डेढ़ बजे घर में घुसता है, दीवार टाप के दाखिल होता है और जितने भी कमरे हैं, डेरे आपको पता है काफ़ी बड़े होते हैं साइज में, जितने भी कमरे हैं सबको उसने इत्मीनान से आराम से बैठ बैठ के सारा सामान उसने बिखेरा हुआ है। और ये अलमारी है, यहाँ सरिया है, सरिये से उसने अलमारी को तोड़ा, इसका लोक तोड़ा, खोला और इसमें से सोने के कुछ जेवरात रखे हुए थे, वो यहाँ से चुरा लेता है। हालांकि आप सामान देख सकते हैं और सीसीटीवी के अनुसार डेढ़ बजे वो चोर घर में दाखिल हुआ है और तीन बजे के करीब वो घर से बाहर जाता है, मतलब ढाई घंटे का कुल समय था उसके पास। फिर ये एक बेडरूम जो पहले परिवार का एक समय में रहा होगा, यहाँ अलमारी है, इसको भी उसने पूरे तरीके से खोला है। हालांकि अपने आप में एक बड़ी चोरी की ये वारदात है, एक बड़ी चोरी को उसने अंजाम देने की कोशिश की है और सोने का एक कंगन, सोने की बालियां चुरा कर यहाँ से फरार हो जाता है और Maruti गाड़ी में बैठ के चोर आया था। अब ये दूसरा कमरा आप लोगों को दिखा देती हूँ। यहाँ ये आप देखेंगे फ़ोन का डब्बा रखा हुआ है, ये Iphone का डब्बा, उसने इसको भी खोल के देखा, इसको भी खोला गया कि क्या पता उसके हाथ में एक Iphone लग जाए, उसके हाथ में कोई महंगी एक कीमती चीज़ लग जाए। ये अलमारी भी खुली हुई है। हालांकि बुटाना थाना जो नीलोखेड़ी का पड़ता है वहाँ पे जानकारी दे दी जाती है। बैलसार गांव है और वहीं पे ये एक डेरा है और डेरे में दो घर हैं और NRI परिवारों के ये घर हैं और यहाँ से चोरी हो जाती है, सोने के जेवरात चोरी हो जाते हैं। आप लोगों को दिखाऊंगी। ये दूसरा एक कमरा है, ये शायद इनका स्टोर रहा होगा, काफ़ी सामान यहाँ पर है, पूरा कमरा बिखरा हुआ है। मतलब अगर यहाँ घर में पांच कमरे हैं तो पांच के पांच कमरों के साथ छेड़खानी हुई है। Maruti की गाड़ी पर चोर बैठ के आया और ऐसे आरोप है घर वालों के कि नशे में था चोर, क्योंकि उसको बाद में पकड़ लिया जाता है। जिन्होंने पकड़ा वो भी हमारे साथ है और बुटाना थाना पुलिस के हाथ सौंप दिया जाता है, शिकायत दर्ज करा दी जाती है और चोर से सोने का एक कंगन और बालियां भी बरामद कर ली जाती है। यहाँ देखिए, यहाँ भी छेड़खानी हुई है। बाहर देखेंगे, अब ये एक घर है, इसके पीछे एक दूसरा घर है जहाँ एक और NRI परिवार रहता था, उनका ये बैग है, ये चोर बैग यहाँ लेकर आया, उसने शायद इसमें छानबीन की होगी कि कुछ मिल जाएगा। पेचकस है और लोक भी है, जिस पेचकस से उसने लोक को तोड़ा है। अब सुबह ये बुजुर्ग आप देख रहे हैं, बुजुर्ग दादा दादी हैं उस परिवार के जिनके बेटों का ये घर है और ये सामने वाले घर में रहते हैं। ये सुबह रोज आते थे देखने के लिए, तड़के पाँच बजे का वक्त था। ये एकदम हैरान हो गए, चौंक गए कि ये गेट आखिर इस तरीके से खुला कैसे हुआ है। और फिर उसके बाद ये सारा सामान देखा जाता है। हालांकि पुलिस को शिकायत दे दी गई है, चोर को पकड़ लिया जाता है और वो हैंडओवर भी पुलिस को कर दिया जाता है। अब सख्त कार्रवाई की मांग यहाँ पे की जा रही है। गांव में इससे पहले भी कई चोरी की वारदातें हो चुकी हैं। हालांकि बुजुर्ग भी हमारे साथ हैं, उनसे भी एक बार बातचीत करेंगे। सिर्फ बुजुर्ग दादा दादी यहाँ पर रहते थे, बैलसार गांव है। हालांकि सर हमारे साथ है। सर, क्या हुआ था, एक बार पूरी घटना बता दीजिए।
मैम कल रात तकरीबन डेढ़ बजे के करीब यहाँ पर एक Maruti गाड़ी में चोर आया, तो उसने यहाँ से ये दीवार फान के अंदर आ गए।
हम्म।
फिर उसने होल पीछे पहले पिछले घर में चोरी करी, फिर अगले में आया चोरी करके, तकरीबन दो ढाई घंटे चोरी करके चार बजे के करीब वो यहाँ यहाँ से निकल के चला गया मैम।
हम्म। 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 मतलब घर में था दो ढाई घंटे, तो दोनों घरों में कोई नहीं रहता?
दो ढाई घंटे करी थी उसने चोरी। नहीं मैम, दोनों घरों में कोई नहीं रहता, वो सब वहाँ कनाडा में NRI है, NRI है, NRI के परिवारों के पास।
NRI परिवारों के घर में। तो क्या क्या चोरी हुआ है सर?
मैम कुछ तकरीबन अभी तो कुछ सोना एक कुछ होया है चोरी, बाकी अभी कोई चीज़ चेक नहीं कर पाए क्योंकि एफएसएल की टीम आएगी, आपको वो सारे फिंगरप्रिंट वगैरह सब नोट कर जाएंगे, तो इस करके जब वो आएंगे बाकी सारा चेक करते हैं अभी क्या क्या चोरी करके ले गए।
हम्म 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 हम्म। हालांकि चोर को पकड़ लिया है आपने, कैसे पकड़ा और कहाँ से पकड़ा सर?
हाँ जी हाँ, हमने जो एक्चुअली में हमने उनकी सीसीटीवी फुटेज ना सुबह सभी जगह अपने ग्रुप्स में सब में वायरल कर दी थी, तो उन्होंने किसी ने वहाँ पर देखा कि ये Maruti गाड़ी ये मंचूरी गांव है, तो Maruti गाड़ी में ये आ रहा है, घूम रहा है गांव में।
हम्म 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 हम्म
तो गांव में उसने लड़के ने उसको बोला भी उसका पीछा करो, तो हमने उसके वही था उसके पीछे हम वहाँ गए, तो उसके बाद वो हमें बाकीपुर गांव से हमने उसको देख लिया वहाँ चल रहा है, तो हमने बाइक आगे करी, उसने रोकी नहीं, भगाने की कोशिश करी, फिर हमने गाड़ी से उनको रोका तो उसको पकड़ा और उसके बाद डायल एक सौ बारह को फ़ोन करके और पुलिस बुटाना थाने को फ़ोन करके उनको सौंप दिया सारा कुछ।
हम्म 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 हम्म। शिकायत दर्ज करा दी आपने?
हाँ जी, शिकायत दर्ज सब कुछ करा दिए।
तो सोना बरामद हुआ है चोर से?
हाँ जी, सोने से सोना बरामद।
क्या क्या बरामद हुआ है सर?
एक तो कंगन थे, एक बालियाँ थी, एक मुंदरी थी।
अभी आपने ठीक से देखा नहीं, समय नहीं मिला, हो सकता है और कितना सामान चोरी हो।
हाँ जी, और और भी क्या सामान चोरी कराओ, अभी तो सारा अभी एफएसएल की टीम कह रहे भी आएगी, फिर उसके बाद आप चेक कर लेना।
मतलब गाड़ी के नंबर से आपने पकड़ा है चोर को?
हाँ जी, गाड़ी के नंबर से पकड़ा, कुछ उन्होंने देख लिया ना, चोर की सीसीटीवी फुटेज बिल्कुल क्लियर आ रही है, चेहरा साफ था।
हम्म हम्म, चेहरा साफ है। एक बार हमें भी सर फुटेज दिखा दीजिए।
मैं आपको
आपको एक बार सीसीटीवी फुटेज दिखा देंगे। कल देर रात को डेढ़ बजे कैसे चोरी को एक चोर ने अंजाम दिया है। गांव में ये एक डेरा है, डेरे में घर और यहाँ पर कमरों में घुसना, सभी कमरों के सामान के साथ अफरा तफरी यहाँ पे फैलाना, सभी सामान को बिखेर देना और उसके बाद सोना चोरी करके चल जाना। हो सकता है अभी कितना ही सामान और भी चोरी होगा। आपको फुटेज मैं एक बार दिखा देना चाहूंगी, आपको बिल्कुल साफ तस्वीरें नजर आएंगी। और चोर बेहद ज्यादा शातिर था और शायद नशे में भी था सर।
हाँ जी, पूरा नशे में था मैडम वो, वहाँ भी उसको भी हमने उसको वहाँ दिखाया था।
ये चोर है, आप देख सकते हैं, चोर की तस्वीरें काफ़ी ज़्यादा साफ हैं और कैसे ये घर में दाखिल होता है, बाहर की दीवार को फांद के, टाप के, कूद करके अंदर आता है और उसके बाद घर में दाखिल होता है, पीछे वाले घर में पहले जाता है, वहाँ के कुछ बैग और सामान को यहाँ लेकर आता है और फिर इस घर में दाखिल होता है और आराम से मतलब दो ढाई घंटे वो इस घर में रहा है। आपको तस्वीरें मैं साफ दिखा दूंगी, देखिए कैसे ये चोर घर में दाखिल हो रहा है, आप देख सकते हैं तस्वीरें साफ सीसीटीवी में कैद है। और इतना शातिर था, इसने गाड़ी लगाई, इसको पता था बाहर कैमरा है इसकी तरफ, तो इसने गाड़ी पीछे रोक दी कि इसकी गाड़ी का नंबर ना आ पाए, लेकिन चोर आप देखिए कैद हो जाते हैं। देखिए कैसे अलग-अलग कमरों में जाता हुआ नजर आ रहा है, बेहद ही शातिर चोर है। उम्र कुछ उतनी ज़्यादा नहीं लग रही है, लेकिन इनके गांव के द्वारा जो परिजन है जिनके घर चोरी, उनके रिश्तेदारों के द्वारा चोर को पकड़ लिया जाता है। इन्होंने गांव में तस्वीरें जो हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ बांट ली थी, फैला दी थी, ताकि किसी को भी दिखे तो जल्द से जल्द पकड़ा जाए। बुटाना थाना पुलिस के को हैंड ओवर कर दिया जाता है, उन तक जो है चोर को पहुंचा दिया जाता है पकड़ के, जिससे सोने के कंगन और बालियां मिल चुकी हैं। हालांकि हो सकता है और भी सामान होगा।
मिल चुकी है, हाँ जी, वो मिल चुकी है। और भी सामान वो पुलिस वालों को हैंड ओवर अभी उनके पास ही है, तो बाकी अभी आएंगे वो सारे
वैसे घर में कुछ नकदी भी रखी हुई थी।
मैम नकदी तो नहीं, बाकी ये घर में अभी सारे बाहर थे कि दो ढाई महीने से, तो उतना पता नहीं है, तो अभी उनसे बात हुई है तो वो भी अपना चेक करके सारा कुछ बता देंगे क्या क्या कुछ है।
हम्म, तो अभी उतना पता नहीं है क्या क्या। अच्छा, ये दो दो ढाई महीने पहले ही गए हैं, पहले यहीं पर ही थे ये।
हाँ जी हाँ जी, पहले ये सारा परिवार यहीं थे, तो ये लड़का बाहर था, बाद में उनकी भी शादी हो गई तो वो भी चले गए, सब बाहर चले गए थे।
अच्छा, बिल्कुल। क्या क्या कार्रवाई चाहेंगे आप?
सर का, मैम कार्रवाई ऐसे कि हमारे गांव में पहले भी दो चोरियां हो चुकी है।
हम्म,
एक बार तो ये घर को आग लगा दी गई थी, ये हमारे पास साथ ही घर है, तो उसमें भी क्लियर फुटेज थी उनकी चोरों की।
अच्छा, कौन से घर को चोरी करके आग लगाई थी?
हाँ हाँ जी, और चोरों की क्लियर फुटेज थी उसमें भी, कोई भी रहता तो वो भी गए थे, तो पैनर वही जी।
वहां भी कोई नहीं रहता था। मोस्टली गांव में NRI परिवार ही होते हैं। जी।
हाँ जी, तो वो भी वहाँ थे, उन्होंने बिल्कुल क्लियर फुटेज थी चोरों की, आज तक कोई पकड़ा ही नहीं गया मैम।
ये गांव का नाम क्या है सर?
ये बैरसल खेड़ा गाँव है।
दो दो घरों में चोरी हुई है।
दो घरों में अभी तो आज तो दो घरों में चोरी है, दो बार पहले एक घर में दो बार पहले चोरी हो चुकी है जी।
बैरसल खेड़ा गांव है, बुजुर्ग दादी जी भी हैं, उनसे भी एक बार बात करेंगे। बाकी आपने देखा कि सभी कमरों में अफरा तफरी मचा दी, सभी कमरों का सामान बिखरा हुआ है। पिछले घर का सामान यहाँ लाके शायद टोल मटोल करने की कोशिश की गई होगी, उसको खोलने की कोशिश की गई होगी और उसके बाद सोने के जेवरात चोरी कर लिए जाते हैं। अभी देखिए कि जिनका घर है वो तो यहाँ रहते नहीं थे, तो स्पष्ट जानकारी तो है नहीं कि और कितना सामान था और जेवर थे और क्या कुछ कीमती सामान घर में रखा हुआ था, वो तो ज़्यादा जानकारी नहीं है। लेकिन आप इतना अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Iphone है, उसका डब्बा यहाँ पे खोल के रखा है कि पूरी उस चोर ने कोशिश की है कि कुछ भी कीमती सामान हो उसको छोड़ूं ना, उसको अपने साथ ले जाऊं, चुरा के लेके जाऊं। सभी कमरों की हालत देख के आपको अंदाज़ा लग रहा है कि अगर ढाई महीने से कोई परिवार यहाँ पे नहीं रह रहा तो कोई आया है जिसने बड़े ही शांति से, बड़े इत्मीनान से यहाँ पे चोरी की है। हर सामान को उसने खंगालने का प्रयास किया है और हालांकि चोर को पकड़ लिया जाता है। ताले सारे आप देखेंगे पेचकस और औजार लेकर आया था, कहीं पे उसने रोड से अलमारी का ताला तोड़ा है, सारे ताले टूटे पड़े हैं। बुजुर्ग दादा दादी हैं, सामने वाले घर में रहते थे और उसके बाद वो सुबह दाखिल होते हैं तो देख के चौंक जाते हैं, मन डर जाता है कि ये गेट मेन यही गेट जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये खुला क्यों पड़ा है? ये तो ढाई महीने से बंद रहता था और उसके बाद फिर देखा कि यहाँ सामान बिखरा हुआ है, उसके बाद पुलिस को जानकारी दे दी जाती है, चोर को पकड़ लिया जाता है। गांव वालों ने, जो परिजन है, जो रिश्तेदार हमारे साथ जिन्होंने बातचीत की, उन्होंने मिलकर चोर को पकड़ ज़रूर लिया है। और अब बस इतनी अपील है कि उससे तहकीकात होनी चाहिए, इंटेरोगेशन हो, पता चले पहले भी उसने ऐसी चोरियों को अंजाम दिया है और क्या कुछ उसने चुराया है, क्योंकि सोने की बालियाँ और कंगन तो उससे बरामद कर लिया जाता है, पर हो सकता है और भी सामान उसने चुराया होगा। अगर वो दो घंटे के तकरीबन समय उसने घर में बिताया तो ना जाने उसने क्या क्या चुराया है। तो बस इतनी सी ही अपील है कि पुलिस प्रशासन भी थोड़ा जागे, थोड़ा जागरूक होना चाहिए, क्योंकि चोरी की वारदातें बढ़ती जा रही हैं।
जाते वक्त यहाँ से टाप के गया।
और ये टेबल, ये टेबल पहले यहाँ पे नहीं थी जी?
नहीं, टेबल यहाँ पर नहीं थी। ये ना जाते वक्त पहले कैमरा में देखा, वहाँ गया, दीवार से इसका ठप्पा नहीं गया, फिर यहाँ से कोशिश करी, यहाँ से भी नहीं जाने गया, फिर ये अंदर से टेबल लेके आया और यहाँ से डाल के यहाँ टाप के गया जी।
अच्छा, हाँ हाँ, मतलब चोरों को किसी का डर नहीं है। ये आप देख सकते हो कि दो घंटे वो जहाँ पे चोरी करता है वहाँ पे बिताता है, सारा सामान आराम से बिखेरा उसने, खंगाला और फिर एक टेबल लेके आया, अलग अलग जगह से टापने का प्रयास किया। बाहर खेत है क्योंकि गेड़ा यहाँ पे वो खेड़ा है तो जाहिर सी बात है कि उससे वो यहाँ से कूदा नहीं गया, ऊंची थी दीवार, तो उसने यहाँ पे टेबल लगाई और फिर आराम से मजे से कूदा, अपनी Maruti स्टार्ट की और यहाँ से निकल गया। नशे में भी था चोर।
पूरा नशा में तो मैम स्मैक में उसमें इंजेक्शन भी उसके पास पाए गए हैं, पूरा नशे में डुल पड़ा हुआ था। हमें देख के ना वो सो गया, बेहोश हो गया जान के भी हमें। फिर हमने पूरा- सारी पब्लिक वहीं थी, पुलिस बुलाई और पुलिस को हैंड ओवर कर दिया। तो अभी वो सरकारी हॉस्पिटल में उसको रखा है।
जबकि देखा जाए तो ऐसा भी नहीं कि घर बिल्कुल अलग है, आसपास मैं देख रही हूँ घर हैं, परिवार रहते, रिहायशी इलाका है।
परिवार रहते हैं सारे, रिहायशी इलाका है, उसको कोई खौफ नहीं था। वो सीधा उसने गाड़ी यहाँ लगाई, यहाँ इस कॉर्नर पे लगाई भी वहाँ कैमरा ना दिख जाए, तो उसने लगा के चला गया।
और अगर जैसे मैं देख रही हूँ बुजुर्ग काफ़ी हैं, अगर ये होते तो चोट भी पहुंचा सकता था।
चोट भी बचा सकते हैं मैडम, कुछ भी कर सकते हैं। और बुजुर्ग तो हैं, ये बेचारे क्या कर लेंगे। तो इसको तो ये तो शुक्र है भी कोई है भी नहीं, अगर होते तो क्या एक जना दोनों को काट जाता, क्या करते मैडम।
बिल्कुल बुजुर्ग हैं, बिल्कुल दो बुजुर्ग यहाँ पे रहते हैं, दोनों ही बीमार है, उम्र भी काफ़ी ज़्यादा है। ऐसे में अगर वो घर में होते तो हो सकता है वो चोर उनको भी नुकसान पहुँचाता। तो बस एक ही सवाल रहेगा, कभी कहीं पे शव मिलता है, कभी खुलेआम चोरी हो जाती है, अलग-अलग जगहों से चोरी की लूटपाट की खबरें आपको दिखाई जाती है। आज आपको बैरसाल से दिखाई गई, यहाँ पे आपने देखा कैसे चोरी हो जाती है और घर में घुस के आराम से चोर दो घंटे चोरी की जगह पर बिताते। तो बस इतनी सी अपील रहेगी कि पुलिस प्रशासन की जो सुरक्षा प्रबंध है उनके ऊपर एक प्रश्न चिन्ह खड़ा हो चुका है। खासतौर पे करनाल हो या हरियाणा प्रदेश हो, आमजन सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है। आसपास घर हैं, रिहायशी इलाका है, अब सबके मन में डर आ जाएगा, उन बुजुर्गों के मन में डर आ जाएगा। वो आराम से सामने रहते थे, अब परिवार बाहर रहता है, अब कल से हो सकता है कि उनको भी टेंशन होगी कि कहीं फिर से कोई चोर घुस आया, कोई और सामान चुरा लिया। तो ऐसे में देखिए आमजन अगर सुरक्षित नहीं है तो फिर पुलिस कहीं ना कहीं ऐसा चूक रही है, यही एक जो है बात सामने आती है। तो पुलिस प्रशासन से इतनी सी अपील रहेगी कि जल्द से जल्द गहनता से जांच होनी चाहिए। अब तो जो चोर है उसको भी हैंड ओवर कर दिया है, तो सख्त से सख्त कार्रवाई हो, पूछताछ हो और जाना जाए ऐसे कितने मामलों को उसने पहले अंजाम दिया। अकेला करता है, उसके साथ और भी लोग मिले हुए हैं और आखिर उसने और क्या-क्या सामान चुराया है। बस इतनी सी अपील रही।